अगत है दोस्तों यूट्यूब चानल साइबर सुरक्षा में इस बार कुछ नया कॉंसेट आया है और यह बहुत जादा तेजी से फैल रहा है इसके बारे में जब लोगों से बोला जाता है तो लोग इसको बताने से भी डरते हैं कुछ ऐसा उनके साथ होता है कुछ इस तरह की वीडियो बनाई जाती है कुछ इस तरह की असलील वीडियो उनको पोस्ट किया जाता है उनहीं का वीडियो उनको दिया जाता है कुछ उनकी गलती नहीं होती है और गलती होती भी है तो उस चीज को एकसेप्ट नहीं करते हैं औ आपकी इज़्जत मान प्रतिशा सब कुछ खतम किया जा सकता है सिर्फ एक वीडियो के विज़े से कैसे बनता है वो इसको देखते हैं वीडियो कॉल ब्लाक मेल थ्रेट आपको टॉपिक का हेडिंग देख करके समझ में आ गया होगा कि क्या चीज था वो पूरा मामला क्या हो सकता है इस वीडियो में आप देखिए रियालिटी क्या है फैंटेसी क्या है इस चीज के लिए लोगों को बहुत जल्द अपने आपक क्या कुछ है पूरा मामला देखते हैं यह पूरा मामला है इसमें समझने का बहुत इंपर्टन चीज यह है कि 50% 54% जो लोग है वो सोशल नेटवर्किंग साइट से इस चीज़ों में फस जाते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट के थूरू उनके साथ फॉड होता है 41% मैसे इस तरह के कुछ जो इल्लीगल चीजे हैं जो अदर्ट कंटेंट है वो सारे चीज़े दिखाई जाती है तो यह सारी चीजे हैं अभी क्या कुछ होता है कैसे वडियो बनता है उसको समझते हैं यह किस तरह से मुदस काम करता है यह मैसेजिंग आप के थूरू आपको एक मै में फेस्बुक में किस तरह से लोगों से इस तरह से दोस्ती किया जा रहा है और क्या कुछ कर रहे हैं लोग किस तरह से वीडियो बना रहे हैं और उस तरह से उनको इसको एक start कर रहे है और adult size जब कोई उस पर visit करता है तो क्या कुछ होता है इसको देखेंगे समझेंगे क्या है कुरा मामला तो प्रेकिन messaging app में क्या होता है विसी कली अगर आप इसको पंड लीजेगा तो आपको समझने आ जाएगा देखेंगा बेसे करी messaging app में क्या होता है कि आपको जब वह message किया जाता है वो to video message किया जाता है आप chat शुरू करते है chat शुरू करने के बाद वह आपको post करने बोलेगा इस camera बोलेगा कि आप जो है nude हो जाई है वीडियो कॉल में इस तरह से आपको बोला जाता है जब आप कुछ इस तरह हरकत करते हैं तो वो उसको record कर लेता है record करने के बाद वो क्या करता है record करने के बाद आपको start करना सुरू करता है सेम चीज आपका dating app में भी वही चीज है आपसे दोस्ती होती है सारी कुछ बात होती है वीडियो कॉल होता है वीडियो कॉल के बाद वो आपको वीडियो record करता है और जहां आपने कोई छोटी सी गलती की आप फिर उसी क्या सिकार हो जाता है social media वाला हम आगे देखेंगे कि क्या कुछ होता है social media में same funda है social media में मैं आपको इसमें बताऊँगा कि क्या आपको बचने के लिए क्या करना है वो आगे बताएंगे आपको adult sites जब भी कोई access करता है कुछ adult sites में वो क्या होता है वो आपको ये बोलेगा कि आपने इसमें access करने की कोशिस किये वो आपसे phone number लेगा आपका email ID लेगा आप फिर फोन नम्में डालोगे तो उसमें वो कुछ number बेजता है ODP बेजता है आप उसमें access नहीं कर पाऊगे अगर आपने अपना number दे दिया आप access कर गए उसमें करने के बाद वो आपको उसी link को आपको बेज कर आपको start करेगा और आपसे पैसे ठगने की कोशिस करेगा और आप इस चीज को कहीं बता भी नहीं सकते क्या कुछ होता है Facebook वाला मामला जो बहुत ज़ादा फैल गया है हर जगा case इस तरह के आगया है हर जगा आप जाओगे तो इस तरह के बहुत सारे कम case रिपोर्ट होते हैं यह तब रिपोर्ट लोग करते हैं अमुमन जब उनके पास बहुत ज़ादा amount में ठगी हो जाता है आपके साथ ऐसा कुछ हो सकता है इसको बहुत तरीके से समझे एक cyber foster इस तरह के friend request आपको भेजते हैं friend request Facebook में आता है और आपको मैंने Facebook का जो fake friend request वाला आता वो आपको मैंने सारा कुछ बता दिया ऐसा कोई भी बात नहीं है जो आपको नहीं बताई गये लेकिन अगर आपन इस image को reverse search करके check कर सकते हो कि genuine है या fake है यह सारी चीज़ मैंने पहले बता रखी है लेकिन फिर भी अगर आप गलती करते हो तो यह आपकी responsibility होती है मैं किसी पर blame game नहीं कर रहा बट यह आपको समझना बहुत जरूरी है कि आपको पहले यह सारी चीज़े बता दी गई है लेक सुदर रखी का इनको photo आया यह बहुत खुश हुए इस महासान ने क्या किया इनको request को जो इनको बेजा गया था यह request उन्होंने accept कर लिया accept करने के बाद क्या हुआ कि उन्होंने app chat start किया उसके बाद यह नोंने क्या किया कि मैं आपके relatives वह बहुत सातिर होते हैं उनको पता जो fraudster होता है वो लड़की होती है वो या लड़का होता है वो कोई भी हो सकता है वो आपके उस family member से भी जोड़ जाएगा उसमें जोड़ने के बाद क्या करेगा वो आपको बोलेगा कि आप अपनो WhatsApp नंबर दो या आपको messenger को थूरू भी वह message करेगा उसके बाद वीडियो को record कर लेती है record करने के बाद आपको start करना start कर लेती है वो क्या करती है कि वो यह बोलती है कि आप हमें कुछ पैसे दो otherwise हम इस वीडियो को upload कर देंगे आपके जितने family members को पहले जूड़ चुकी है वो यह बोलती है कि आपके सारे family members को भी हम भीज़ देगे तो इस तरह का जो छोटा सा यह इसने खेल राचा अब उसका क्या है implications देखिए वो क्या करेगा कि आपको यह पैसा आपने पे कर दिया उसके आपको यूट्यू मैनेजर से फोन आता है वो यह बोलता है कि हमें एक वीडियो मिला है यूट्यूब के हमें मैनेजर हूँ और अभी आपको य जिनको भी वीडियो बनाए एक तो आप गलती किये हो आप उनको पेमेंट दो पैसा पेक करो तो आप यह समझो कि एक तो आपसे गलती हुई थी चलो वो गलती हो गई है आप नहीं कहीं बता सकते अभी आपने पेमेंट कर दिया आप YouTube वाले को भी पेमेंट किया फिल एक पुलीस वाला का आपको फोटो भेजा जाएगा इस तरह का व्यदियो कंपलेंगे लिए आपको पूलिस में डाल देंगे और आपके घर बेसे करेंगे तो इस वज़े से लोग सोचते हैं कि चलो किसी तरह से हमको मामला खतम करना मामला खतम करने के नाप फिर वो एक्सटाउट करेगा वो धंकी देगा फिर डेटिंग चैटिंग वाला भी सेम फंडा इसी तरह होता है उस तरह चैट करोगे आपका फिर वीडियो बना लिया कि इसने क्या किया कि विटिंग जो है सारा पैसा पे कर दिया कि जो भी इसे पैसा मांगा है जो यह पैसा पे किया पैसा इसको चला गया अब यह लगातार, continue louis चेंज चलता, आपको लगता है कि उसमें तो इसके पस तो μα unde हारा, वो कभी भी आपको बार बार ब्लैक कर देता है अगर वो सोचता है कि डिलीट करने से हम बच जाएंगे तो सबसे बड़ी गलती करता है क्योंकि अगर आप law enforcement के पास जाओगे आपके पास आपने evidence इसे गर दिया है तो आपको immediately वहां रुप के दो मिनिट सोचना है कि आप उसको कैसे पैसिफाई कर सकते हो कैसे इस चीज को सामने वाले को बता सकते हो आप पुलिस वाले से बात कर लो आप तुरंत immediately अपने family member से बताओ कि इस तरह का कुछ चीज हमारे साथ हुआ है यह unknown आप आपको friend request ही नहीं आपको unknown call भी आ सकते हैं एक आपको app दिखेगा उसमें फोटो आएगा जो फोटो बहुत अच्छा लगा हुआ रहेगा और आपको video call आएगा आप उसको जैसे उठाओगे तो सामने वाला क्या करेगा वो अपने आपको nude करना स्टार्ट करेगा जैसे nude हो आपको unknown video call उठाना नहीं है और भी कुछ क्या कर सकते हैं इसको आगे देखते हैं और आपको दिखाते हैं कुछ examples कि क्या कुछ हो रहा है हमारे victims के साथ और लोग किस तरह से फसर हैं इसके examples आपको दिखाते हैं यह कुछ examples से इसको आप समझने की कोसिस कीजिए यह लगकी इसको आपको दिखाते हैं इसको आप जाकर कि तरह कुछ गलत काम कर बैठा है कि क्या करना है यह वो वीडियो था उसके वाद इन्हें बोला है कि नहीं करना है अभी तक सामने वाले से कभी मिल आइंगे घ़ा के तो यह इसमें प्रा थाईजन रुपे omas Bean ऐसे तो देखे फिर क्या होता best один आगटार अभी लगातार फ्याक कि एक्ति आपको मैं बता थोकि यह उपर ज्यादा प्यासा दे चुक्री बढ़ आपको मैं अफे तक बहुड़ ज्यादा बढ़ गया है अव्या है इसमें हम लोग इसको sin of the society वोलत है, sin of the society का मतलब यह हुआ कि वैसे crime या वैसे कुछ incident जो हम इसका मतलब समझ जाए कि अगर वीडियो कॉल कर रहे हैं और लाइक डाउन है तब आपका चहरा दिखेगा ताकि वीडियो को अच्छे से रिकॉर्ड कर सेके यह रिकॉर्ड हुआ उसने कितने पैसे मांगे 200 रुपे मांगा गया मांगने के बाद उसने क्या किया मैं तुम्ह और सेक्स्टॉशन यही हो रहा है सारा चीज देखें यह जो है आप फोटो भीजा गया फोटो भीज करके बूला गया यूटीब का कस्टमर के कॉंटक्ट नंबर है यह आपको सारा चीज बेज़े यह फोटो भीज दिये आपको लगा कि विनोद मिश्टा नाम के कोई बं यह सारा चीज चल रहा है प्रेटियम यूजर और जो भी है प्रेटियम नंबर सर्विस के लिए और बहुत सारी इस तरह के चीजे बनी हुए लोग इस पर एक्सेस करते हैं और फस आते हैं और बहुत भारी नुपसान हो जाता है काईनली इन से उपर उठें और इन से इस नंबर में पर लिए तो इस तरह के फेक मेसेज़ आ रहा है आप प्रेटियम करोगे आपको कुछ नहीं मिलेगा आप बात करोगे फिर आप ही से और पैसा मांगा जाएगा यह एक दलदल है इसमें आप घुसोगे और फस्ते चले जाओगे इसमें निकलने का कोई रास् इसमें बचने का सिर्फ और सिर्फ एक मात रूपाई यही है अन्नोन चीजों को टच नहीं करना अन्नोन को अगर हाथ लगाते हो दलदल में घुशते हो तो आप फसोगे और आपको एकसट नहीं करना है अन्नोन नंबर से अगर फोन कॉल अब आपको आता है वीडियो कॉल अगर इस चकर में पढ़ोगो तो यह उनके साथ पो रहा है और यह वीपोर्टिंग बहुत कम है इस वज़ा से हम लोग किसी को पकड़ भी नहीं पाते हैं इस पे कुछ लोग है जब विक्टम हो एक्जॉस्ट हो गया तब उन्नोन रिपोर्ट किया फाइनली तब जाके अगर आपको यह चीज नहीं करना है कभी भी अपने आपको न्यूड पोस्ट नहीं करना है अगर आप उसको क्लिक कर लेते हो तो होता क्या है माद लिजे कि वह एक फाइल है जो सामने वाला फॉट्सर देख रहा हूं सारा आपका डेटा ले लिया अब डेटा लेने के बा साइड पर आप जाकर कुछ चीज देख रहे हो तो यह बहुत छोटी सिंपल सी चीज होती है मैं आपको बता दूंगा कि आपने कौन से साइड सर्च की ती मैं जो कि मुझे बहुत टेक्निकली इसके बारे मैं जानकर रही नहीं है लेकिन मैं आपको इमीडियेटली बता सक अगर कोई चीज इस तरह का आप प्रफाइल देखते हो आपको लगता है कि फेक है और आपसे ठगने की कोशिज कर रही है तो आप इमिडियेटली उसको रिपोर्ट कर लो यूजर को रिपोर्ट करना आपको बताय गया है पीछे फेस्बुक वाला जो भी मामला है फेस्ब इस तरह का आपका हरकत अगर फेस्बुक पर सोशल मेडिया पर या इंसाग्राम पर और इस तरह के किसी भी साइट्स पर होते हैं और आप इसको रिपोर्ट करते हैं और आपको लगता है कि आप इसको नॉर्मली खतम कर दीजेगा तो ऐसा होता नहीं है अगर आप इस से बचें सावधान रहें सतर्क रहें इस तरह के किसी भी वीडियो कॉल फोन कॉल को रिस्पॉंड ना करें कोई मैसेज को रिस्पॉंड ना करें लालच बहुत बुरी बला है लालच के चक्कर में ना पढ़ें अपने आप पे कंट्रोल रखें संयम रखें और आगे जीएगा तो नुकसान होगा और आपका एक लाइफ का बेस्ट फेज जो है वह इसी में कट जाएगा धन्यवाद जय हिन जय बारत